हेलो एंड welcome, हम सीख रहे हैं AWS Auto Scaling। अब तक हमने Auto Scaling का इंट्रोडक्शन वीडियो कंप्लीट कर लिया है, बेनिफिट्स हमने सीख लिए हैं, Auto Scaling के कंपोनेंट्स क्या है वो भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम बात कर रहे हैं स्केलिंग ऑप्शंस के बारे में। जब हम Auto Scaling करते हैं तो हमारे पास स्पेसिफिकली तीन स्केलिंग ऑप्शन है, manual scaling, schedule scaling and dynamic scaling. अब मैनुअल स्केलिंग और शेड्यूल स्केलिंग हमने प्रैक्टिकली समझ लिया है, पर ये दोनों तब यूजफुल है जब आपको एक पूरा आइडिया है कि आपको कब Scale In और Scale Out करना है। जैसे कि आपको मालूम है एवरी वीकेंड आपकी वेबसाइट पे बहुत सारा ट्रैफिक रहता है, तब आप मैनुअल स्केलिंग या शेड्यूल स्केलिंग कर सकते हो। जैसे अगर आप कोई प्रोडक्ट लॉन्च कर रहे हो और आपका लॉन्च डेट नेक्स्ट वीक है, तो आपको पहले से मालूम है कि प्रोडक्ट लॉन्च में इतना ट्रैफिक रहेगा, तो यहाँ पे आप दोनों का यूज़ कर सकते हो, या तो मैनुअल स्केलिंग करो या शेड्यूल। बट यहाँ पे समहाउ हमें ये मालूम है कि ट्रैफिक इंक्रीज होगा। जब हम अनसर्टेनिटी की बात करें, जैसे हमें मालूम ही नहीं है और ट्रैफिक इंक्रीज हो जाए, तब काम करता है Dynamic Scaling. जैसे कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हमारा नाम कोई मन की बात में, अ, मेंशन कर दिया, तो अब क्या होगा, फुल ट्रैफिक आएगा और हमें तो मालूम ही नहीं है कैसा होने वाला है। तो उस समय उस लोड को हैंडल करने के लिए काम आएगा Dynamic Scaling. तो देख लेते हैं Dynamic Scaling के बारे में। प्रैक्टिकली इस वीडियो में हम इंप्लीमेंट करेंगे Dynamic Scaling. तो dynamic scaling lets you to define parameters that control the auto scaling process in scaling policy. कैसा पैरामीटर्स? Let's say that अगर मेरा सीपीयू यूटिलाइजेशन, मेरे जो EC2 instance है या Auto Scaling ग्रुप में जितने भी इंस्टेंस है वो ग्रुप का मिला के 90% ऊपर हो जाता है। जैसे फुल ट्रैफिक मुझे मिल रहा है और सीपीयू यूटिलाइजेशन 90% ऑटोमेटिकली अप हो गया, तो EC2 instance को ऐड कर दो। अब 19% से कम हो जाएगा तो डिलीट कर दो या टर्मिनेट कर दो। तो Scale Out Scale In दोनों हो सकता है और practically Scale In Scale Out दोनों को हमें देखना भी है। यहाँ पे use case, it is use to handle uncertain load. जैसे आपको मालूम ही नहीं होगा कि आपका ट्रैफिक जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। ओके, अब Dynamic Scaling को सेट करने के लिए हमें स्केलिंग पॉलिसी करनी पड़ेगी। अब स्केलिंग पॉलिसी की बात करें तो यहाँ पे तीन स्केलिंग पॉलिसी है Dynamic Scaling में, simple scaling, step scaling and target tracking Scaling. अब इस तीनों को समझने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, Auto Scaling ग्रुप ही बनाते हैं और समझते हैं कि ये पूरी प्रोसेस कैसे काम करती है। अभी मैं AWS console में हूं। यहाँ पे इस बार हम सबसे पहले लॉन्च टेम्पलेट बनाएंगे। लॉन्च टेम्पलेट इसलिए क्योंकि इस बार मुझे एक अलग से वेबसाइट कॉन्फ़िगर करना है। क्यों? क्योंकि हमें ये टेस्ट करना है कि हम सीपीयू लोड को इंक्रीज करें। इसके लिए मैंने एक पर्टिकुलर वेबसाइट बनाया है जिसको हम यूज करेंगे in the user data script. So हर बार जो हम यूज करते थे वो User Data Script यहाँ पे नहीं चलेगा। यहाँ पे हम नया लॉन्च टेम्पलेट में नया User Data Script यूज करते हैं जिससे हम Auto Scaling टेस्ट कर सके। तो यहाँ पे मैं करता हूँ क्रिएट लॉन्च टेम्पलेट, यहाँ पे L T for S G, template version 1, Amazon Linux 2023, instance type हम ले लेते हैं टी टू माइक्रो क्योंकि ये फ्री है। की हमारे पास 2024 ऑलरेडी है। यहाँ पे मैं एक सिक्योरिटी ग्रुप बना लूंगा, let's say that test S G, okay, secure web. ये मेरा डिफॉल्ट वीपीसी है, ओके, सो वही हम यूज करते हैं। यहाँ पे मैं दो, अ, ट्रैफिक को अलाउड करूंगा। First of all I am going to allow S S H क्योंकि अगर ट्रबल शूट करना पड़े तो, और दूसरा एच टी टी पी, ओके, तो दोनों को अलाउ कर रहा हूं फ्रॉम एवरीवेयर, राइट। अब यहां पे एडवांस में जाके मैं User Data Script लिख रहा हूं। मेरे पास User Data Script रेडी है। अब ये User Data Script मैं पूरी आपको समझाऊं, समझा नहीं सकता अभी, और आपको समझने की ज़रूरत भी नहीं है। क्यों? क्योंकि ये जस्ट टेस्ट के लिए हमें यूज़ करना है। हाँ, मुझे एक कमेंट भी मिला था कि हमें ये User Data Script दिखाई नहीं दे रही है, तो नो प्रॉब्लम, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इस User Data Script का डाउनलोड लिंक दे रहा हूं, आप उसको डाउनलोड कर लो और अपने प्रैक्टिकल में इंप्लीमेंट कर लो। ये User Data Script का यूज़ ये है कि इससे हम देख सकते हैं सीपीयू यूटिलाइजेशन और सीपीयू यूटिलाइजेशन इंक्रीज भी कर सकते हैं। हम कोडर नहीं है, हमें कोडिंग करने की ज़रूरत नहीं है, तो ये User Data Script कैसे बनाया गया उसके बारे में आप टेंशन मत लो, सिर्फ इसको यूटिलाइज करके Auto Scaling सीख लो। ओके, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये लिंक होगा, आप डाउनलोड कर लीजिएगा। यहाँ पे मैं करूंगा create launch template. Okay, test S G security group already है तो नो प्रॉब्लम, जस्ट हम उसका नाम थोड़ा चेंज कर लेते हैं, test S G one and create launch template. अभी हमारा लॉन्च टेम्पलेट बन गया है। Second step always Auto Scaling group बनाना है, तो क्रिएट Auto Scaling ग्रुप, यहाँ पे मैं नाम दूंगा A S G, launch template L T four S G और नेक्स्ट।
T two micro, यहाँ पे मैं दो अवेलेबिलिटी जोन सिलेक्ट करूंगा, A P south one A N B. यहाँ पे सी मत सिलेक्ट करिएगा क्योंकि सी में कई बार वो फ्री इंस्टेंस बनाने नहीं देता है तो प्रॉब्लम होता है, इसलिए सिर्फ ए बी ही सिलेक्ट कीजिएगा। नेक्स्ट, कोई लोड बैलेंसर नहीं चाहिए, कुछ नहीं करना है। डिजायर कैपेसिटी वन। अभी अगर यहाँ पे आप देखोगे तो मेरे पास कोई भी ई सी टू इंस्टेंस नहीं है। ओके, कोई भी इंस्टेंस रनिंग नहीं है। मुझे एक इंस्टेंस बनाना है जिससे हम अपनी User Data Script वगैरह चेक कर ले। ओके, मिनिमम वन और मैक्सिमम मैं यहाँ पे कर रहा हूँ फाइव। तो इसका मतलब ये होगा कि जब भी ये Auto Scaling ग्रुप बनेगा तो एक ई सी टू इंस्टेंस यहाँ पे ऑटोमेटिकली बन जाएगा। ओके, यहाँ पे देखिए ये ऑटोमेटिक स्केलिंग ऑप्शंस है, पर ये ऑप्शनल है, अभी हमें उसको टच नहीं करना है। इंस्टेंस मेंटेनेंस पॉलिसी के बारे में भी बात करेंगे, ये नया फीचर है, डोंट वरी, ये स्टेप बाय स्टेप हम सीखेंगे। अभी हमारा मेन टारगेट है ये तीनों के बारे में सीखना, तो अभी मैं यहाँ पे कुछ भी सिलेक्ट नहीं कर रहा हूँ। नो स्केलिंग पॉलिसी, एक इंस्टेंस बना दो, मैं टेस्ट कर लूँ, दैट्स ऑल। नेक्स्ट, कोई नोटिफिकेशन नहीं सेंड करना है। Next, next and create auto scaling group. अब क्या होगा, क्योंकि हमने बोला है कि डिजायर वन चाहिए तो एक ई सी टू इंस्टेंस तो वो बनाएगा और उसमें हमें टेस्ट करना है कि हमारी वेबसाइट बन रही है कि नहीं बन रही है। टेस्ट करने में और ई सी टू इंस्टेंस बनने में थोड़ा टाइम लगता है। मीनवाइल हम ए एस जी में जाके Auto Scaling ग्रुप को देखते हैं। देखिए जब आप ऑटोमेटिक स्केलिंग में जाओगे तो यहाँ पे हमारे पास तीन ऑप्शन है, dynamic scaling, predictive scaling and schedule. हमने शेड्यूल देख लिया है, प्रिडिक्टिव हम देखने वाले हैं अगले वीडियोस में। Dynamic Scaling हमें इस वीडियो में सीखना है। यहाँ पे जब मैं क्लिक करूंगा क्रिएट Dynamic Scaling तो मेरे पास तीन ऑप्शन यहाँ पे मिलेंगे। सबसे पहला है Simple Scaling, दूसरा है स्टेप स्केलिंग और तीसरा है टारगेट ट्रैकिंग स्केलिंग। ये तीनों के बारे में हम बात कर लेते हैं, तब तक हमारा ई सी टू इंस्टेंस भी बन जाएगा। तो सबसे पहले है Simple Scaling. यहां पे आप सिंगल थ्रेशोल्ड सेट कर सकते हो। Threshold add one instance if CPU utilization is between fifty to sixty percent. Okay, तो यहाँ पे एक थ्रेशोल्ड सेट होता है जब आप Simple Scaling करते हो। देखिए यहाँ पे आप बोल सकते हो स्केलिंग नेम एस सी वन। ओके, यहाँ पे हमें क्लाउड वॉच अलार्म सेट करना पड़ेगा। अब ये क्लाउड वॉच अलार्म क्या है? क्लाउड वॉच एक सर्विस है जिसके through auto scaling group find out करेगा कि अभी सीपीयू यूटिलाइजेशन कितना हो रहा है, राइट। तो 50 टू 60% हो रहा है, वो Auto Scaling को कैसे पता चलेगा? Using this cloud watch alarm. Okay, अभी हमें यहाँ पे क्लाउड वॉच अलार्म सेट नहीं करना है क्योंकि प्रैक्टिकली हमें ये नहीं देखना है, ये बहुत ही Simple है, तो इसके बारे में अभी हमें सिर्फ थियोरिटिकल समझना है।
अब देखिए यहाँ पे अगर आप देखोगे तो टेक एक्शन में एक ही बार आप एक्शन ले सकते हो, राइट। तो अगर सीपीयू यूटिलाइजेशन 50 टू 60% के बीच में हो रहा है तो ऐड वन इंस्टेंस, आप परसेंटेज वाइज भी ऐड कर सकते हो और कैपेसिटी यानी कि वन इंस्टेंस आप ऐड कर लो। Simple स्केलिंग की बात करें तो यहाँ पे आप एक ही बार एक्शन ले सकते हो क्योंकि ये सिंगल थ्रेशोल्ड पे चलता है। अगर हम स्टेप स्केलिंग की बात करें तो है तो वो Simple स्केलिंग जैसा, पर यहाँ पे आप मल्टीपल थ्रेशोल्ड सेट कर सकते हो, जैसे कि threshold A add one instance when CPU utilization is between 50 to 60, two instance when CPU utilization becomes 60 to 70, और ऐड थ्री इंस्टेंसेस अगर 70 टू 90 के बीच में सीपीयू यूटिलाइजेशन हो रहा है पूरे ग्रुप का। ओके, तो दोनों में फर्क ये है कि Simple स्केलिंग में एक बार ही एक्शन ले सकते हो, यानी कि ऐड एक बार ही कर सकते हो। अगर आप स्टेप स्केलिंग में जाओगे तो आप मल्टीपल एक्शन ऐड कर सकते हो, स्टेप वाइज आप एक्शन ऐड कर सकते हो। पर AWS ने सबसे बेस्ट ऑप्शन हमें दिया है टारगेट ट्रैकिंग। अब देखिए टारगेट ट्रैकिंग में क्या होता है, it's automatic, set the value and that's done, and self optimization यहां पे हो जाएगा। अब देखिए क्या होगा, यहां पे टारगेट ट्रैकिंग हम चार चीजें सेट कर सकते हैं। एवरेज सीपीयू यूटिलाइजेशन पे आप स्केलिंग कर सकते हो, एवरेज नेटवर्क इन यानी कितने बाइट्स इन हो रहे हैं आपके Auto Scaling ग्रुप में, कितने बाइट्स आउट हो रहे हैं यानी ट्रैफिक कितना है, और लोड बैलेंसर से आपको कितनी रिक्वेस्ट आ रही है। इसमें से कोई भी एक को डिसाइड करके आप Auto Scaling सेटअप कर लो। यहाँ पे मैंने सोचा है कि चलो हम एवरेज सीपीयू यूटिलाइजेशन पे जाएंगे, क्यों? क्योंकि हमारे पास जो EC2 इंस्टेंस है उसको हम वेरीफाई कर सकते हैं। यहाँ पे मैं टारगेट वैल्यू दूंगा कि if average CPU utilization going more than 60%, अगर मेरे Auto Scaling ग्रुप में जितने भी EC2 इंस्टेंस है, अभी तो मेरे पास एक ही है, उसका सीपीयू यूटिलाइजेशन 60% से ऊपर जा रहा है तो अपने आप इंस्टेंस को ऐड करो, अपने आप इंस्टेंस को रिमूव करो। 60% से ऊपर जाएगा Scale Out होगा, इंस्टेंस ऐड हो जाएगा। 60% से कम होगा एवरेज इंस्टेंस रिमूव हो जाएगा। अब देखिए यहां पे एक होता है इंस्टेंस वार्म अप, जैसे अगर आपने 60% के ऊपर गया, राइट, तो इंस्टेंस नया बनेगा। अब नया बनेगा तो उसके अंदर इंस्टेंस में ऑपरेटिंग सिस्टम होगा, User Data Script होगा, तो उसको बनने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो यहां पर हम वार्म अप देते हैं कि भाई अगर कोई नया इंस्टेंस बनेगा तो थर्टी सेकंड्स, सॉरी 300 सेकंड्स यानी 5 मिनट तक राह देखो, उसके बाद उसको अपनी फ्लीट में काउंट करो, क्योंकि इंस्टेंस को रेडी होने में कितना टाइम लगेगा वो आप यहाँ पे वार्म अप सेकंड्स में दे सकते हो, राइट। ओके, तो इसको सेटअप करने से पहले हम देख लेते हैं कि जो Auto Scaling ग्रुप ने हमारे लिए एक नया EC2 इंस्टेंस बनाया था वो रेडी हुआ है कि नहीं हुआ है, राइट। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मेरा एक EC2 इंस्टेंस बन गया है। मैं यहाँ पे डिटेल में जाके ये पब्लिक आईपी एड्रेस को कॉपी करके यहाँ पे इसको पेस्ट करूँगा। जैसे आप पेस्ट करोगे देखिए आपको पता चलेगा कि हमने जो User Data Script कॉन्फ़िगर किया था उसके कारण यहाँ पे सीपीयू लोड अभी ज़ीरो है, राइट। मेरे पास एक EC2 इंस्टेंस रनिंग है क्योंकि हमने जो डिजायर कैपेसिटी 1 दिया था उसके कारण एक EC2 इंस्टेंस बन गया है। नाउ मैं क्या कर रहा हूं, यहाँ पे मैं इस पर्टिकुलर ट्रैकिंग और Dynamic Scaling पॉलिसी को क्रिएट कर रहा हूं। जैसे ही आप क्रिएट करोगे आपको यहाँ पे ये पॉलिसी दिखाई देगी। आप उसको सिलेक्ट करके यहाँ से डिसेबल भी कर सकते हो, एडिट भी कर सकते हो, डिलीट भी कर सकते हो, राइट। अब यहाँ पे इस पॉलिसी में क्या होगा, अगर मेरा सीपीयू यूटिलाइजेशन, क्योंकि अभी हमारे पास एक EC2 इंस्टेंस है तो इसका सीपीयू यूटिलाइजेशन अगर 60 से ऊपर जाएगा average, okay, it will add new instance. फिर दोनों का वेरीफाई करेगा, अगर दोनों का 60% ऊपर जाएगा तो एक और बनाएगा। अगर पूरे Auto Scaling ग्रुप का 60 से डाउन हो जाएगा तो Scale In होगा और वो डिलीट करेगा। अब इसमें क्या है, जब नया EC2 इंस्टेंस बनता है तो 300 सेकंड उसका वार्म अप टाइम होता है, तो इसमें थोड़ा टाइम लगता है। अभी मुझे क्या करना है, सीपीयू लोड को इंक्रीज करना है। तो सीपीयू लोड को इंक्रीज करने के लिए मैं क्या करूंगा, यहां पे मैं करूंगा इंक्रीज सीपीयू लोड। जैसे ही आप यहां पे क्लिक करोगे, क्योंकि हमने ऑलरेडी User Data Script में ये सेटअप किया हुआ था, अभी मेरे इंस्टेंस का सीपीयू लोड 100% हो चुका है। थोड़ी देर लगेगी क्योंकि ये एवरेज काउंट करता है और जैसे ही ये एवरेज 60% के ऊपर होगा।
Hi, I am Bhavesh Atara from CloudFolks Hub. Thank you very much, आपने हमारा 100 डेज तक साथ दिया। ये चैलेंज कंटिन्यू रहेगी और हम डेली एक वीडियो अपलोड करते रहेंगे, पर ये सभी वीडियोस अवेलेबल रहेंगे हमारे पोर्टल पर learn dot Bhavesh Atara dot live और CloudFolks Hub एंड्रॉइड और आईओएस ऐप पर। जब आप हमारी वेबसाइट विजिट करोगे तो वहाँ पे आपको यूट्यूब 100 डेज चैलेंज कोर्स दिखाई देगा जिसमें आप एनरोल कर सकते हो। फर्स्ट 1000 स्टूडेंट के लिए ये फीस 499 रुपीज़ है। अगर आप इंडिया से बाहर एक्सेस करोगे तो ओनली 7 USD। तो मिलते हैं CloudFolks Hub ऐप पे। Thank you very much, good bye.